यह जो आलू चिप्स आप लोग खाते हैं, उसके पैकेटस को देखके आपको यह अक्सर लगता होगा कि कम्पनी वाले पैकेटस में सिर्फ हवा भरके बेच रहे हैं, इसमें चिप्स तो धाम मातर के होते हैं, और यहमें ठग रहे हैं, लेकिन जिस हवा के बारे में आप लो तो complain करते हैं न, वो normal हवा नहीं होती, उसमें nitrogen भरी जाती है, और actually वो nitrogen ही है, जिसकी वज़े से packet का chips इतना crispy रह जाता है, यानि कि nitrogen chips को preserve करती है, इसके लवा nitrogen एक और काम करती है, जब chips को transport किया जाता है, तब ये chips आपस में टकरा टकरा के चूर चूर ना हो जाए, इसको fact जानके आपको कैसा लगा, chat section में लिखना मत भूलेगा, काच, इंसान के द्वारा बनाये गया सबसे खुबसूरत material है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि काच को मिटी यानि की rate से बनाया जाता है, जी हाँ आप ठीक सुन रहे हैं, काच को rate से बनाया जाता है, लेकिन इतना अ convert हो जाता है, और ठंडा होने के बाद वो solid के जैसा लगने लगता है, लेकिन वो actually solid नहीं होता, scientist इसे amorphous solid या फिर super cooled liquid भी कहते हैं, सबसे खास बात ये है कि काच को mold करना बहुत ही आसान है और काच recyclable भी होता है, काच के बारे में इतनी interesting fact जानके आपको कैसा लगा, chat section मे लिखना मत भूलिएगा, अब कौन से type का toothpaste यूज करते हो, जी नहीं मैं brand नहीं जानना चाहता हूँ, लेकिन मैं ये जानना चाहता हूँ कि क्या आप लोगों ने अपने toothpaste को palette के उसके पीछे green या red mark check किया है, जैसे कि wedge और non wedge के पीछे होता है, जी हाँ guys, ये green या red mark आपके toothpaste के type को बताते हैं, जैसे कि अगर green color हो, तो इसका मतलब ये बिलकुल natural ingredient से मिलके बनाया है, मतलब use करने लाइक है, अगर इसके पीछे blue color हो, तो इसका मतलब ये है कि वो natural तो है ही, लेकिन उसके साथ साथ उसमे medicinal properties को add किया गया है, वो और भी अच्छा है, लेकिन अगर red color म chemical से बनाया गया है, और अगर आपको black color दिखें, तो उसे थुरंद fact देना, अब आप लोग मुझे बताइए कि आपके toothpaste के पीछे कौन से color का box है, चैट section में लिखना मत भूलेगा, Guys, एक बहुती मज़ेदार fact बताता हूँ, Sweden का एक शहर है जिसका नाम है Skills Tuna, और वहां की government ने वहां के बिखारियों पर license fees लगा दिये, इसका मतलब यह है कि अगर वहां के बिखारियों को भीक मांगनी है, तो उन्हें 21 pond यानि लगबग 1800 रुपे देके एक license खरीदना होग जिसकी validity मातर 3 महीने हैं, और उसके बाद ही वहां पर भीक मांग पाएंगे, और अगर बिना license के वह भीक मांगते पकड़े गए, तो उन्हें 342 pond यानि की लगबग 30,000 रुपे का जुरुमाना भरना पड़ेगा, आपको क्या लगता है कि वहां की government ने ये step क्यों उठाया ह चैट सेक्शन में लिखना मत भूलेगा विख्यानिकों के अनुसार हमारी body के हर एक cell के पास अपना एक छोटा सा दिमाग होता है, जिसमें वो यादों को स्टोर करके रख सकता है इसे देख के तो यूहीं लगता है कि अभी बहुत सारी ऐसी चीज़े हैं जिन पर से परदा उठना बाकी है, जिसका जवाब विख्यान को देना है आपका इसके बारे में क्या कहना है, चैट सेक्शन में लिखना मत भूलेगा गटना है तमिलाडू के पोथू गुड़ी गाउं की जहांके रहने वाले करपू नामक एक लड़के के घर के पास पूरे ही गाउं का स्ट्रीट लाइट का में स्विच था जैसी शाम होती वो स्विच को ओन करता और पूरे गाउं में रोशनी आती लेकिन एक दिन जब वो स्विच को ओन करने गया तो वहाँ पर एक दुरलब पक्षी को उसने बैठा पाया तीन अंडों के साथ उसने उसका फोटो लिया और गाउं के वाट्सप ग्रूप में शेर करते हुए लिखा कि जब तक इन अंडों से बच्चे बहा नहीं निकलते इस में स्विच को कोई भी हाथ ना लगाए गाउंवालों ने आर्गुमेंट किया लेकिन उस लड़के ने हार नहीं मानी और गाउंवालों को समझाते हुए पूछा कि बचपन में जिन पक्षियों को आप लोगों ने देखा था क्या वो आज दिखाई देते हैं तब गाम वालों को समझ में आ गया कि इन पक्षियों को लुप्त होने से अगर हमें बचाना है तो हमें जागना होगा। उसके बाद से लगातार 35 दिनों तक गाम वालों ने में स्विच को हाथ भी नहीं लगाया और गाम वाले अंधेरे में रहे जब तक कि उनंडों से बच्चे बाहर नहीं आ गए और ऐसा करके गाम वालों ने इनसानियत को जिन्दा रखा। आपको ये सुनके कैसा लगा चैट की कपैसिटी को भड़ाया जा सकता है फिर भी हम लोग ऐसा नहीं करते हैं इसके पीछे का रीजन क्या है डोमवरी में आपको बताता हूँ उसके पीछे का रीजन ये है कि जब भी किसी लिकविड को किसी बोडी में कैरी किया जाता है तो वो लिकविड बोडी के कॉर्णर पर बहुत जादा प्रेशर बनाता है जिसकी वज़ा से corners के crack होने के संभावना बढ़ जाती है और liquid वहां से leak भी हो सकता है इसके विपरीद अगर body goal हुई तो वहाँ पर कोई corner होते ही नहीं है तो crack कहां से होगा इसके अलावा जो goal tankers होते हैं वो truck को एक low center of gravity प्रोवाइड करता है जिससे tanker और truck की stability बढ़ जाती है आपको ये interesting fact जानके कैसा लगा चैट section में लिखना मत भूलिएगा